हालो गाईज, वेलकम टू माँ चैनल को तो साज कोचिंग लसीज, आई होब गाज रवल, गाईज, आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपके कोशन्स पे, क्योंकि बच्चों की जो most inquiries यह आ रही है, जिन बच्चों ने B.A.D. कर रखा है, graduation कर लिया है, B.A.D. कर लिया है क्या मैम हम भी entity course कर सकते हैं, अगर हमें entity course करना है, तो हम कहां से कर सकते हैं, जो government job में eligible हो, like D.A.S.B. में या फिर KBS में, हम उसके जो form निकलते हैं, वो fill कर पाएं, तो please हमें guide कीजिए, आज की वीडियो इस topic पे रहने वाली है, अगर आप first time आई हो channel पे, channel को subscribe करके, bell icon प post आती है, या फिर कोई भी inquiry है, जो notifications के regarding होती है, उसके full details आपको इस channel पे मिलती है, तो उसके लिए channel को subscribe करना, तो देखिए guys सबसे पहले, जिन बच्चों के inquiry आ रही है, beard के regarding, बहुत सारे बच्चे आसे हैं, जिन्नोंने beard कर लिया है, seated paper भी उनका qualify है, बट वो भी pre primary teacher बनन चाहते हैं, तो उनके लिए उनको क्या करना होगा, firstly यह है कि जिनके पास beard है, beard के base पे तो वो pre primary teacher नहीं बन सकते, क्योंकि उनको बोला जाता है कि pre primary teacher बनने के लिए आपके पास entity course होना चाहिए, अभी बात आती है कि entity course regular mode में, like face to face mode में कौन करवाता है, जिसके base पे हम government post fill क कर पाएं, wait guys, yes, अभी continue करते हैं, थोड़ा सा short था, तो उसमें दिखी भी regular जो entity course है, वो कौन करवाता है, इसके regarding बहुत सारी यह अभी confusing है, बच्चों में doubts है कि कहां से हम कर सकते हैं, तो पहली बात यह है, मैं आपको बताना चाहती हूं, जो भी beard candidate है, जो pre primary में जाना चा और वहां से 13 तक ही बच्चों ने किया है, जितने भी जो institute है, डैली में institute है, या another institute है, जो entity course 2 years का regular करवाते थे, उन्होंने 2013 तक ही उस course को करवाया है, उसके बाद regular mode में यह course नहीं हो रहा, इसके against, like इसके against भी कह सकते हैं, या फिर इसके equal कह सकते हैं, कि जो entity course की जगा पे DPSC course चलता है, तो जो regular form होती है, वो DPSC course होता है, Diploma Primary School Education, दो साल का यह course है, अगर आपको ऐसा चाहिए कि हाँ हमें इस course के बारे में बताइए, जो हम regular mode में कर पाएं, किसी college के through, या फिर किसी university के under, हम कर पाएं, और उस course के base पे हम government post fill कर पाएं, तो DPSC course है, जो दो साल का होता है, या फिर आपको पता है कि DLED course भी होता है, GBT course भी होता है, हमारे यहां होता है पंचाब में ETT course, Elementary Teacher Training course, वो course भी pre-primary के लिए होते हैं, बट उसके लिए अभी उन्होंने जो eligibility criteria है, वो graduation कर दिया है, graduation के बाद आप उस course को कर सकते हो, बट आपने तो already BED कर रखा है, और आप pre-primary में जाना चाहते हो, तो आपके लिए DPSC course होता है, बट जो DPSC course है, वो just for girls कर सकती है, उसको boys नहीं कर सकते, ये भी उनके performing में mention किया गया है, Secondly, वहाँ पे age matter करी है कि 24 age आपकी होनी चाहिए, और आप इस course को कर सकते हो, अगर ज़ादा है तो आप इस course में admission ले सकते, बट अभी बात ये भी चल रही है कि जब seats खाली जाती है, तो callers वाले आपको eligible कर देते हैं, वहाँ पे जाकर आप DPSC course की information ले सकते हो, और बात करते हैं कि मैं DPSC course के बारे में तो हमने meaning बता दिया, हमें पता भी चल गया कि DPSC course होता है, दो साल का regular mode में, बट हम आपने DPSC नहीं करना हम तो entity ही करना चाहते हैं, बेड है हमारे पास, हमारे पास seated qualify है, entity बता दीजिए, तो entity regular mode में अभी कोई नहीं करवा रहा है, जैसे आप बोरो की अपने KBS अप्लाई करना है, DT plus B में अप्लाई करना है, वहाँ पे आपका regular mode का ज़्यादा किया जाता है, क्योंकि जो previous P advances आई थी, वहाँ पे यो regular mode वाला ही मांगते हैं, जो entity अब भी के लिए चल रहा है, वो NCT के अंडर चल रहा है, National Capital Trader के अंडर वो चल रहा है, दो साल का कोर्स भी होते है, वन येर का भी कोर्स होते है, अगर आप vocational courses करना चाहते हो, लाइक आप अपनी ज होता है, method होता है, कि कैसे होता है, जैसे Igno University, Odeal mode में प्रवाइद करती है, D, E, C, E course, one year का, जिसको हम is equal to entity बोलती है, same ही वही procedure होता है, कि आपके admission done होती है, उसके बद आपको Icard वगरा issue किया जाता है, आपके जो assignments होती है, उसके बार में institute वाले आपको प्रवाइड करती हो, उसके बाद आपके exam आते हैं, exam के लिए institute के according जो भी उनके term on conditions होती है, कि वो online लेते हैं, या फिर आपके manually institute में बलाके आपको exam लेते हैं, तो वो उनके, उनपे depend करता है, तो वहाँ पे भी आप उनसे बात कर सकती हो, कि उनका कौन सा method होता है, और इसी way में आप one year या two years course को consider कर सकते हो, NTT course, nursery teacher training course, इस field में like PTT course भी होता है, primary teacher training course, बट वो जितने भी ये courses हैं, चाहिए आप NCT के इंडर करते हो, चाहिए आप Igno में ODEAL मोड में करते हो, चाहिए आप NIOS से करते हो, ये सभी vocational courses होते हैं, चाहिए आप इस course को regular conduct करते हो, like regular करते हो, कि आप घर पर बैट के regular course को join कर रहे हो, 24-25 के sessions के लिए, ये regular होते हैं, बट ये vocational ही होते हैं, distance learning में इस course को consider किया जाते हैं, कि ये course अपने distance learning के according complete किये हैं, और उसके base पे मान के चलो, अभी के लिए तो regular courses ही चल रहे हैं, अभी के लिए तो उन्होंने regular courses को ज़्यादा consider किया है, कि हाँ, आपके पास अगर face to face mode वाला regular course है, तब इस post के लिए eligible हो सकते हो, बट अभी ये जो condition है कि NCTE ने entity course बंद कर दिया, उसकी जगापे DPSC course जो अभी run हो रहा है, अगर उन्होंने कोई notification निकाला कि हाँ, NCT वाले इस बच्चे apply कर सकते हैं, तब आप NCT वाला जो दो साल का आपका already up कर रखे हो, जाप फिर आप करना चाहते हो, और आप complete कर लेते हो, फिर आप उसके base पे apply कर सकते हो, क्योंकि जो NCT के vacation courses होती है, वो as a private sector में आपका full value रहता है, private sector में आप कहीं भी उसको use कर सकते हो, जॉब सेंटर वालों के पास होता है, तो अभी main बात यही है कि जिन बच्चों ने beard already कर रखा है, seated कर रखा है, तो main तो यही है कि आप अपनी line पे ही focus कीजिए, आप अपनी line के according अपने exam बगरा फिल कीजिए, और test को crack कीजिए, बट फिर भी आपका मन है कि मैं pre primary teacher बनना चाहती तो पहले तो requirement यह है कि government exam के लिए आप DPSC course देखिए, अगर DPSC course होता है, आपके near कोई college करवाता है, तो वहाँ पे 2 साल spend करके आप DPSC course कर सकते हो, अगर आप DPSC course नहीं करना चाहते, क्योंकि यहाँ पे भी एक fact यह है, जो DPSC course है 2 साल का, उसकी जो amount रहती है, fees रहती है 2 साल की, वो आपकी तगरीवत 70,000 से plus 1 लाग के बीच में रहती है, depend करता है college पे, कि college वाले हैं, वो कितनी fees लेते हैं, जो NCT वाले vacation courses होते हैं, उसकी fees आपके 15,000 से 20,000 के बीच में रहती है, तो जो candidate like money expand कर सकता है, उसके पास time भी है, और वो ज्यादा payment करने को ready भी है, तो आप DPSC course कर सकते हो, DPSC आपके पस option है, कि आप उस site जा सकते हो, उसके बाद जब post आती है, post fill करके, जो आपका government exam है, वो आप ट्रैक करोगे, और आपकी post like government teacher बन जाओगे, secondly वो candidates जिन्होंने B.A.D. कर रखा है, graduation किया है, B.A.D. भी complete है, और आगे pre primary के लिए कुछ करना च course करके रख सकते हो, जब भी आपको need पढ़ती है, उस course के according आप अपना लाइकर, जो भी आपकी job बगारा है, उसके according आप उसमें use कर सकते हो, certificate को, या फिर अपनी जो qualification, another qualification है, वहाँ पर अपने skills दिखा सकते हो, कि side way मैंने अपनी regular study के साथ साथ, इस course को भी हमने skill development course को complete किय है, तो यह difference हा कि NCT वाला और NCTE वाला, regular with vocational, और सभी बच्चे इस फीड में लाइकर, इस question में confuse हो रहे हैं, कि B.E.D. के बाद हम regular entity course कहां से करे, तो मैंने इस वीडियो में आपको proper बताया है, कि कहां से आप consider कर सकते हो, किसका क्या benefit रहता है, फिर भी कोई doubt रहता है, तो आ क्योंच कहां से आपको रहता है.